तो गाइस हम लोग अभी नीर मौल में पहुच चुके हैं तेकिन अपस्वास बारिस बहुत हो रहा है तो यह पीछे जो बोट है इस से अभी जाएंगे नीर मौल में तो अभी हम अगरतला में हैं तो यहां पर कैसे पहुच है या पको कैसे मालूम होगा इसके लिए आप लोग को जो की मेरा पुरा दूर के बुजा का जो वीडियो का सीरिस है उसको देखना होगा और तेकिन से पहले सब्सक्राब करना होगा फिर जाएक आप वीडियो देख साएंगे एक के बाद एक ठीक है तो आज वेदर बहुत ही अच्छा हो रहा रखा है तो वैस अभी हम बोट में बैठे हुए हैं तो अभी बोट स्टार्ट देगा और हम लोग मेर महल के लिए रावाना हो जाएंगे तो फिर चलिए के बाद आढर है तो अब लेख में बोट सब्सारि कर को के अलीज दग में में रहें हो जो के लिए। झाल झाल तो यह निर्मोहल है जोकि पाने के बिच में है तो हम लोग पहुंच चुकर है निर्मोहल में तो अभी वोट से उत्रेंगे फिर अंदर का व्यू अप लोगों दिखाएंगे तो गैस हम लोग बोट से उतर चुके है और बारिश भी स्वरासरा बहुत होड़ा है यहां पर और यह बोट हर 10-15 मिनिट में अपड़ान होता है यहां से वहां तो आप लोग इस निर्मोहल में एक घंटा टाइम कर सकते हैं कोई प्रोब्लम नहीं है तो हम लोग निर्मोहल के अंदर आ चुके हैं और यह है निर्मोहल के एक छोड़ा सा गार्डेन और अंदर के लिए आप लोगों को टिकेट काटना होगा कैमेरा का भी तो यहां पर निर्मोहल का कुछ हिस्ट्री लिखा हुआ है आप लोग चाहे तो पर सकते हैं और महल बहुत ही सुन्दर है तो हर एक और हर एक रूम आप लोगों दिखाएंगे आप लोगों के साथ शेयर करेंगे तो वीडियो को पुराइंट तक जरूर तो यह है राजाओगा बेड्रूम जो यहां पर भा करता था कभी एक टाइम और यहां से बेलकोन से बाहर का नजरा बहुत ही अच्छा दिखता है बहुत ही ब्यूटिफुल है जगह बढ़े बढ़ास ही तो अबॄरा ओंगे एका अका lot पुक्या और हमागे प्रल्स तो यहां औरह एक है दूबड़र अब।ारा यहां इनक है की नहींच भूत्तानने करा टाख तो यह मेहल का बाहर का नजरा है बहुती सुन्दर है और बहुती हाथ से मेंटेन किया हुआ है इस दगा को किया हुआ है तो यह राजाओं का बोट घाट्स है जहां राजा लोग यहां पे नावों में बैठके इस मेहल का दर्शन करते है या फिर करेंच आते हैं यहां से बहुत सुन्दर हवा आ रहे है यह बना रहा है बात्रूम बन रहा है अभी अब बात्रूम रही पात्रूम स मैं है यह आट से आ क्या सकता है यह अफ्यों शावार फूट गिए है आज यह बात्रूम का स्विच है जिसको गरम पाने से नाना आगा वह यह बने दोस्च फिर्ट का कि दर गई तो अभी महल से हम लोग बाहर निकल आया है यह मेर का बाहर का एक छोड़ा सा गर्डेन है बहुत ही अच्छा से मेंटिन किया हुआ है इस गर्डेन को बहुत ही ब्यूटिफल है महल और वेदर भी एकदम मस्त है तो यहां पर एक कीचन रूम भी है वो भी मैं आप लोगो दि हा दूंगा भी यह किचन रूम यह है किचन रूम पर दर्वाजा बहुत ही अच्छा लग रहा है आके हाम ही यहां पर वेदर भी बहुत ही मस्त है काफी फोट्सर कर लिया है अभी हम उपर में जाएंगे उपर उपर में चलिए लेकर दलते हैं अपने को किदर गई जान वो मेरी जान कहां गई अरे आमको उपर जाना था कि अच्छा कि अच्छा कि बहुत देर ढूनने के बाद हमको मिला है उपर जाने करे रस्ता जो की एक गुप्त है तो चलिए उपर करना जार आप लोगों को दिखा जेते हैं हम शायद बहुत सुन्दर होगा चलिए जागर देखते हैं तो हम अभी उपर में पहुंच चुके है महल के उपर में तो देखिए महल के उपर से नसरा कितना ब्यूटिफुल लग रहा है और यह जो महल का पीचा का जो गार्टन था वह उपर से कितना सुन्दर लग रहा है और वह किचेन रूंगा जिसका गेट राउंड सब था तो उपर से महल का व्यूटिफुल बहुत ही मस लग रहा है झाल झाल तो गाइस हम लोग मेरका जोपर का नजरा है वो दशन हो गया अभी हम लोग नीचे जाएंगे क्योंकि हमरा टाइम भी कतम हो रहा है तो नीचे जलते हैं और जो यह सीरी है बहुत ही छोटा है तो और पुराना भी है इसलिए आराम से उतरना बड़ेगा तो अभी हम लोग रबना होंगे घर के लिए क्योंकि एक गंड टाइम यहां से बिताया और जो की बोट है वो पंदा मिनिट बाद बाद यहां से पेसंजर लेकर वहां पर छोड़ने जाता है तो अभी हम नहीं जाएंगे बोट में तो बापस आदा घंड बाद हमको बोट मिलेगा तो गैसे मेहल बहुत ही बड़ा है बहुत ही सुन्दर है अगर आप लोग यहां पर आएंगे तभी आपको मलूम परेगा कि कितना सुन्दर है तो गैस यह आगर तला से एक दिर नगार रास्ता है देना महल जाने का तो अप लोग आएंगे आपेर बहुत ही अच्छा पहले से यह अर निरमॉह आपको कैसा लगा कमेंट सेस्शन में कमने में अधिक ढान बैता है और अच्छा लगा है तो सब्सक्राइब लाइक और शेर जरूर किजेगा तो गाइस अभी चलता है घर के लिए फिर मुनकत होगा आप लोगों के साथ नेक्ट वीडियो में तब तक के लिए देखते हैं मेरा यीटूब चैनल दास्तान को तो गाइस बाइस बाइस लवी ओल हैव नाज़ देख